Hello friend's, आज की वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है क्योंकि वीडियो में हम बात करेंगे मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन की। जी हाँ, जैसा कि आप सभी को पता है M G M Indore M A H S I में पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन हो चुके थे। फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग इसकी हो चुकी है, लेकिन काफ़ी सारी सीट्स इसमें रिक्त बची हुई हैं। कौन कौन सी कोर्स के लिए सीटें बची हुई हैं, साथ ही इसका प्रोसेस क्या रहने वाला है, आपकी काउंसलिंग कब है, मॉपअप राउंड आपका यहाँ पे आयोजन किया जा रहा है एम जी एम इंदौर के द्वारा, तो काउंसलिंग का शेड्यूल क्या रहने वाला है, सारी जानकारी वीडियो में हम देखेंगे। साथ ही बात करेंगे क्या वे कैंडिडेट इसकी काउंसलिंग को अटेंड कर सकते हैं जिन्होंने ऑनलाइन फॉर्म फिलअप नहीं किया था जब इसके ऑनलाइन फॉर्म भरे जा रहे थे, और यदि हाँ तो क्या उनको करना होगा इसके लिए, सारी जानकारी वीडियो में हम कवर करेंगे। इससे पहले भी फ्रेंड्स हम इसकी जानकारी देख चुके हैं, लेकिन उस वीडियो में थोड़ा वॉइस प्रॉब्लम था तो इसके लिए इसकी जानकारी ये अपडेट हम फिर से इसको रीड कर रहे हैं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप देखेंगे ये जो नोटिफिकेशन है तीस बारह दो हज़ार इक्कीस को M A H S I Mahatma Gandhi Smriti चिकित्सा महाविद्यालय इंदौर से रिलीज़ हुआ है। इसमें फिजियोथेरेपी एवं पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों में द्वितीय एवं मोपा काउंसलिंग द्वारा प्रवेश हेतु सूचना जारी की गई है। एमपीटी और पैरामेडिकल कोर्स आप देखेंगे एमपीटी में 11 सीट रिक्त बची हुई हैं, ये यहाँ पर लिखा हुआ है। एमपीटी पाठ्यक्रमों में रिक्त सीटें 11 और पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों में कुल 55 सीटें रिक्त बची हुई हैं। इस प्रकार से छियासठ सीटों को भरने के लिए मॉपअप राउंड की काउंसलिंग की जा रही है एम ए एच एस I के द्वारा। इसमें आप देखेंगे उपयुक्त इच्छुक आवेदकों को पाठ्यक्रम में प्रवेश हेतु शुक्रवार दिनांक 7 जनवरी 2022 को साढ़े आठ बजे मॉपअप काउंसलिंग में सम्मिलित होकर प्रवेश हेतु संस्था एम एच एस I के ये एड्रेस दिया हुआ है। यहाँ पे आपको पाठ्यक्रमों की प्रवेश विवरणिका में उल्लेखित नियम एवं निर्देशों के अनुसार आवश्यक मूल दस्तावेजों एवं पाठ्यक्रमों हेतु प्रथम वर्ष की निर्धारित शुल्क के साथ आमंत्रित किया जाता है। तो आपको सारे अपने ओरिजिनल डॉक्यूमेंट ले जाना है और फर्स्ट ईयर की शुल्क आपको ले जानी है। काउंसलिंग कब होना है आपका? सात जनवरी 2022 को साढ़े आठ बजे से आपका काउंसलिंग होना है मॉप अप राउंड का। इसमें आप देखेंगे पाठ्यक्रमों में प्रवेश हेतु रिक्त सीट इस प्रकार से हैं। एमपीटी ऑब्स एवं गायनेकोलॉजी में पाँच सीट है, एमपीटी जेरियाट्रिक्स में तीन सीट है, एमपीटी ऑन्कोलॉजी में तीन सीट है। इस प्रकार से ग्यारह सीट आपकी हैं एमपीटी में। अब पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों में हम रिक्त सीटों का विवरण भी देख लेते हैं। बीपीटीएच बैचलर ऑफ फिजियोथेरेपिस्ट में आपकी आठ सीट है, आठों सीट है एसटी कैटेगरी के लिए reserve. Bachelor of occupational therapist के लिए दो सीट्स हैं, एक एक है एससी एसटी के लिए। Diploma in human nutrition technician के लिए आपकी सोलह सीट रिक्त रहेंगी, दस है जनरल कैटेगरी के लिए, तीन है एससी और तीन है एसटी कैटेगरी के लिए। इसके बाद certificate in operation theatre technician के लिए दो सीट है जनरल से, सात है एससी के लिए, एसटी के लिए। इस प्रकार से नौ सीट कुल रिक्त हैं। रेस्पिरेटरी से टेक्नीशियन के लिए भी दस सीट है जनरल से, तीन है एससी से, चार है एसटी से, तीस सीट ओबीसी कैटेगरी के कैंडिडेट से भरी जानी है। इस प्रकार से बीस सीट है। और टोटल सीट्स की बात करेंगे तो पैरामेडिकल में पचपन सीट आपको रिक्त मिल जाएंगी। अब काउंसलिंग की प्रक्रिया हम देख लेते हैं।
सात दस दो हज़ार इक्कीस को आपकी फ़र्स्ट काउंसलिंग हुई थी। सात दस दो हज़ार इक्कीस के संदर्भ में आवेदन प्रस्तुत कर संस्था द्वारा आयोजित एमपीटी प्रवेश परीक्षा। सात दस को आपका एमपीटी के लिए एंट्रेंस एग्ज़ाम हुआ था। किन्हीं किन्हीं कारणों से चौबीस को जो काउंसलिंग हुई थी उसमें आप एडमिशन नहीं ले पाए थे और प्रथम काउंसलिंग में उपस्थित एवं वरीयता सूची के अनुसार एमपीटी पाठ्यक्रमों में उपलब्ध सीटों पर प्रवेश प्रदान किया जाएगा। पैरामेडिकल का हम देखते हैं फ्रेंड्स, तेईस ग्यारह दो हज़ार इक्कीस को आपकी मेरिट लिस्ट जारी हुई थी पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन के लिए। तो वे सभी कैंडिडेट जो काउंसलिंग में उपस्थित हुए थे लेकिन उन्हें अपने मन का कोर्स नहीं मिला था और उन्होंने सेकंड काउंसलिंग के लिए अप्लाई किया था कि वे सेकंड काउंसलिंग में अब यहाँ अटेंड करेंगे, अगर सीट रिक्त रहती है तो वे वहाँ पर एडमिशन लेंगे, तो वे सभी इसके लिए आ सकते हैं। सेकंड पॉइंट हमारा, ऐसे आवेदक जिन्होंने पूर्व में आवेदन प्रस्तुत किए थे लेकिन वो फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग अटेंड नहीं की पा, कर पाए थे, वे भी इसके लिए एलिजिबल है, वे आ सकते हैं। और ऐसे आवेदक जो अभी तक आवेदन प्रस्तुत नहीं किए हैं किंतु मॉपअप राउंड में वे एडमिशन लेना चाह रहे हैं, तो इसके लिए आपकी ये प्रोसेस रहने वाली है। सबसे पहले सात एक दो हज़ार बाईस को आपको साढ़े आठ बजे से साढ़े दस तक आवेदन करना होगा। डेढ़ बजे के बाद आपकी मेरिट लिस्ट जारी होगी और दो बजे मॉपअप राउंड की काउंसलिंग के बाद आपकी अनंत मेरिट लिस्ट के आधार पर काउंसलिंग प्रक्रिया द्वारा तत्समय विभिन्न पाठ्यक्रमों में उपलब्ध सीटों पर प्रवेश दिया जाएगा। ये कुछ दिशा निर्देश यहाँ पे दिए हुए हैं जिन्हें आप देख सकते हैं, इसे आप रीड कर सकते हैं फ्रेंड्स। पैरामेडिकल पाठ्यक्रमों में सत्र 2021-22 के लिए में प्रवेश हेतु आवश्यक दिशा निर्देश, इसमें कुछ इंपॉर्टेंट नोट पॉइंट दिए हुए हैं जिन्हें आप रीड कर सकते हैं। किसी भी प्रकार का आपको यात्रा भत्ता दे नहीं होगा। तो आप देख सकते हैं कि आपका जो काउंसलिंग है वो सात जनवरी 2022 को होना है। पचपन सीट है पैरामेडिकल के लिए और ग्यारह है एमपीटी के लिए। इस प्रकार से छियासठ सीट्स के लिए ये मॉपअप राउंड की काउंसलिंग का आयोजन किया जा रहा है। तो फ्रेंड्स यही थी जानकारी जो कि मैंने आपको देना आवश्यक समझा। आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको मध्य प्रदेश में पैरामेडिकल कोर्स में एडमिशन से संबंधित और कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन के माध्यम से हमसे पूछ सकते हैं। धन्यवाद।